जी, मेरा नाम श्यामलाल गांधी है, सोशल वर्कर हूँ, समाज सेवक हूँ। और आज राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी की जयंती है, दो अक्टूबर हो। और इस मौके पे मैं सभी को बधाई देता हूँ देशवासियों को। और संदेश ये देना चाहता हूँ बच्चों को तो बच्चे जो हैं नशे से दूर रहें और बुराइयों, सभी बुराइयों से दूर रहें। और Punjab के जो नए सीएम साहब बने हैं चन्नी जी उनको सीएम बनने के उपलक्ष्य पे मैं उनको भी बधाई देता हूँ कि नए नवेले बने हैं सीएम साहब और उनको ढेर सारी शुभकामनाएँ। और उनको अपील भी करना चाहता हूँ गांधी जयंती के मौके पे कि हमारे जो Amritsar में Punjab में नशा है वो बिल्कुल बंद होना चाहिए, क्योंकि ये गुरु रामदास की नगरी है या ऋषि मुनियों की नगरी है। यहाँ पर ये धरती बहुत महान है, बहुत पवित्र धरती है। यहाँ पर ना नशे बेचने वाले रहने चाहिए और ना नशा बिकना चाहिए। ये स्मार्ट सिटी बनना चाहिए, जैसे और राज्य जैसे हरिद्वार है, अपना वृंदावन है, धार्मिक स्थल है, वहाँ पर बिल्कुल बैन किया हुआ है। Punjab के अंदर से नशा बैन करना चाहिए। और ये मैं अपली अपील करना चाहता हूँ, जो बच्ची हैं, छोटे छोटे महिलाएं हैं या लड़कियां हैं जो स्कूल कॉलेज में जा रही हैं, उनको एक विशेष रूप से पैकेज दिया जाए कि हमारे Amritsar में या Punjab में 24 घंटे जब मर्जी कहीं भी किसी काम के लिए जा सकें तो उनको डर भय ना हो किसी लड़के से, किसी बदमाश से कि उसमें हमारी बहन भी हो सकती है, हमारी माँ भी हो सकती है, हमारी बेटी भी हो सकती है। ये उनको भय नहीं होना चाहिए और ये सभी क्राइम ख़त्म होना चाहिए। और चन्नी साहब से हमें बहुत ज़्यादा उम्मीदें हैं।
एक बात देखने को मिली है, गांधी जयंती है, लेकिन जो गांधी जी का कंपनी में बुत है उसकी सफाई नहीं हुई, ऐसे गंदा पड़ा है, इसके बारे में आप क्या कहना चाहते हैं?
जी, आपको पता होगा चैनल के चैनल वालों को, मीडिया चैनल वालों को, कि जब ये आप देख रहे हैं ऊपर, ये ये इन्होंने सब देश सभी को आज़ाद करवाया, तो कुछ सरकारों ने मिलकर, मैं नाम नहीं लेना चाहता हूँ, कि इनको आज गुलाम बना के रखा हुआ, देखो बांध के रखा हुआ है। इन्होंने हमको आज़ादी दिला दी, हमने क्या दिया उनको, गुलामी दे दी। क्या हमारे हमारे पास दूसरा कोई ऑप्शन नहीं है कि हम कोई छतरी टाइप बना दें, उनके ऊपर कौए बिठ ना करे या गंदगी ना फैलाएं? हमने तो उनको शीशे में बंद कर दी, चुनवा दिया। हमें ऐसा नहीं करना चाहिए, ये तुरंत खोला जाए। अगर सरकार से सरकार अगर इसकी सफाई नहीं करवा सकती है तो इसको खुलवाएं सफाई। मैं श्यामलाल गांधीवादी समाज सेवक, मैं इनकी दो दिन।